BD news Bhandara district special.
आखिरकार BJP की तरफ से Bhandara Gondiya Lok Sabha seat पर sunil mendhe जी के नाम पर ठप्पा लग गया है और जो प्रफुल्ल भाई पटेल की तरफ से पेच फंसा हुआ था अभी वो शांत हो गया है। और अभी Bhandara Gondiya Lok Sabha seat पर जो sunil mendhe जी है, जो पिछले खासदार है, वही इस सीट पर लड़ने वाले हैं। और कांग्रेस की तरफ से डॉक्टर prashant padole के नाम पर ठप्पा लग गया है। और अभी ये मुकाबला सुनील जी मेंढे और डॉक्टर prashant padole के बीच होने वाला है, ऐसा हमें अभी तक लग रहा था। लेकिन यहाँ बहुत बड़ा पेच फंस गया है, क्योंकि वंचित बहुजन आघाड़ी के प्रमुख prakash ambedkar ने रविवार को शिवसेना से, जो कि uddhav thakre की पार्टी है, उनसे नाता तोड़ दिया है। और साथ ही उन्होंने सीट बंटवारे को लेकर महाआघाड़ी गठबंधन को 26 मार्च तक का अल्टीमेटम जारी कर दिया है। तो इस तरह से इनका अभी यानी वंचित बहुजन आघाड़ी का और जो महाविकास आघाड़ी है इसमें कुछ समझौता नहीं होता है तो Bhandara Gondiya Lok Sabha seat पर prakash ambedkar जी अपने उम्मीदवार खड़ा कर देंगे। तो यहाँ पर अभी जो दोनों में लड़त होने वाली थी तो इसमें तीसरा आ जाएगा और यहाँ Bhandara Gondiya Lok Sabha seat पर तीन तिघाड़ा काम बिगाड़ा होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर वोटों का बंटवारा बहुत ही बड़े लेवल पर होने वाला है। तो आगे देखते हैं कि यह बंटवारा किस तरह से होगा। तो अगर आपने BD NEWS Hindi इस चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन जरूर दबाइए ताकि आपको जो आगे आने वाले वीडियोज है उसके नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो आगे देख सकते हैं कि जो महायुति के उम्मीदवार है सुनील जी मेंढे, वो भी कुनबी समाज से आते हैं और जो महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवार है डॉक्टर prashant padole, वो भी कुनबी समाज से आते हैं। अभी तक Bhandara Gondiya Lok Sabha seat पर जो कुनबी मत है वो एक तरफ जाते थे, यानी एक तरफ गट्ठा मत जाते थे जिस तरफ कुनबी उम्मीदवार हो, तो अभी वो बटने वाले हैं। अब वो बटते हैं या किसी एक तरफ ज़्यादा जाते हैं, ये आगे देखने वाली बात है, क्योंकि दोनों भी दमदार उम्मीदवार हैं। एक तो सुनील जी मेंढे वो पिछले 2019 के खासदार हैं और BJP की तरफ से फिर से उनको ही Bhandara Gondiya Lok Sabha seat पर सीट दी गई है और उनका यहाँ पर कितना प्रभाव है वो लोग ही बता सकते हैं। तो वो यहाँ के सिटिंग खासदार है। और जो डॉक्टर prashant padole है जो महाविकास आघाड़ी की तरफ से है, तो उनके पिताजी जो यादवराव जी पडोले थे वो यहाँ के दूध फेडरेशन के अध्यक्ष थे और उनका यहाँ पर जो भंडारा जिले के गांव है वहाँ पर उनका अच्छा खासा प्रभाव था। और जो डॉक्टर prashant padole है तो वो एक तो मेडिकल फील्ड में होने की वजह से उनका भी यहाँ पर जो गांव-गांव के लोग हैं वहाँ पर अच्छा खासा प्रभाव है और उनका भी उनके पिताजी के बाद उनको बहुत माना जाता है यहाँ भंडारा जिले के गांव में। तो इस तरह से यहाँ पर दोनों का भी प्रभाव है। अब आता है जो बाकी के वोट है वो कहाँ पर बटेंगे, तो एक तरफ यहाँ भंडारा गोंदिया जिले में जो अम्बेडकरी समाज है यानी जो बौद्धिस्ट समाज है उनका बहुत बड़ा वोट बैंक है। तो अगर यहाँ पर prakash ambedkar जी अपना उम्मीदवार देते हैं तो उनमें भी बौद्धिस्ट जो वोट बैंक है उसमें भी बंटवारा हो सकता है। कोई महाविकास आघाड़ी की तरफ जा सकता है तो कोई prakash ambedkar की पार्टी वंचित बहुजन आघाड़ी के तरफ जा सकते हैं और कुछ गिने चुने वोट BJP की तरफ जा सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर भी एक बहुत बड़ा बंटवारा हो सकता है। तो यहाँ भंडारा गोंदिया लोकसभा सीट पर ऐसे लग रहा है कि ये जो बंटवारा होगा तो इससे किसी की भी सीट यानी sunil mendhe जी की सीट या जो डॉक्टर prashant padole जी की सीट और जो वंचित बहुजन आघाड़ी का कैंडिडेट रहेगा उसकी भी सीट, किसी की भी सीट सिक्योर्ड नहीं रहेगी। और जो लोग अभी कह रहे थे कि ये दोनों में ही फाइट होने वाली है, तो अभी ये फाइट तिरंगी होगी, अब ये दुरंगी फाइट नहीं रहेगी, क्योंकि अभी तक ना BJP की तरफ से कोई आम्बेडकरी कैंडिडेट अभी तक चुन के नहीं आया है और ना कांग्रेस की तरफ से कोई भी कोई भी आम्बेडकरी कैंडिडेट यहाँ पर चुन के नहीं आया है। तो अगर वंचित बहुजन आघाड़ी की तरफ से कोई आम्बेडकरी कैंडिडेट खड़ा होता है तो जो आम्बेडकरी समाज है, जो बौद्धिस्ट समाज है, वो prakash ambedkar की तरफ जा सकता है। अगर यहाँ पहले का रिकॉर्ड देखा जाए तो यहाँ पर भंडारा गोंदिया लोकसभा सीट पर बड़े-बड़े दिग्गज लोग यहाँ पर हार गए हैं, जिसमें डॉक्टर shrikant jachkar थे, वो कि एक कांग्रेस के बहुत बड़े नेता थे, वो यहाँ भंडारा लोकसभा सीट पर हार गए हैं। और तो और डॉक्टर babasaheb ambedkar भी यहाँ भंडारा की सीट पर हार गए हैं। तो इस तरह से ये भंडारा गोंदिया लोकसभा की सीट बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल है। तो यहाँ पर जो अभी दुरंगी लड़त होने वाली थी, अगर वंचित बहुजन आघाड़ी और जो महाविकास आघाड़ी है इनमें कुछ समझौता नहीं होता तो यहाँ पर जो दुरंगी की बजाय अभी तिरंगी लड़त हो सकती है। और एक फैक्टर यहाँ भंडारा गोंदिया लोकसभा सीट पर काम कर सकता है, वो है अपक्ष उम्मीदवार और डमी उम्मीदवार।
बहुत सी पार्टियां दूसरे का वोट बैंक कम करने के लिए अपने डमी उम्मीदवार खड़े करते हैं और जो अपक्ष है वो भी जो वोट बैंक है उसको काटने का काम करते हैं। तो यही Bhandara Gondiya LOKSABHA SEAT पर बहुत से अपक्ष कैंडिडेट खड़े होने वाले हैं और बहुत सी ये दोनों गुट है वो भी शायद डमी जो उम्मीदवार है वो खड़े कर सकते हैं। तो आगे देखने वाली बात है कि यहाँ पर कितने अपक्ष उम्मीदवार खड़े होते हैं और कितने डमी उम्मीदवार खड़े होते हैं, क्योंकि अगर यहाँ पर पिछले election देखे जाए तो इस Bhandara Gondiya LOKSABHA SEAT पर बहुत से डमी उम्मीदवार खड़े कर दिए गए थे और अपक्ष उम्मीदवार उनकी तो झड़ी लग जाती है, कभी 30-35 तो कभी 50 के करीब भी यहाँ पर जो कैंडिडेट है वो खड़े हो जाते हैं। तो देखते हैं अभी कि कितने कैंडिडेट अभी खड़े होते हैं और कितने अपक्ष और कितने डमी कैंडिडेट यहाँ भंडारा LOKSABHA SEAT पर खड़े होते हैं। इससे हमें पता चलेगा कि कौन आ सकता है और कौन नहीं। तो हम आगे तो आगे क्या-क्या होता है इस पर हमारी नज़र रहेंगी। तो हम आपको आगे क्या-क्या अपडेट होता है यह आपको हमारे चैनल BD NEWS Hindi पर देते रहेंगे। तो इसके लिए आप अभी BD NEWS Hindi इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आपको जो आगे आने वाले election पर जो इंटरेस्टिंग वीडियोज है उसके नोटिफिकेशन मिल सके। यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए।
BD NEWS Bhandara district special. हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।